हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sanmay Prakash और आपका स्वागत है Sarkari job news के Current affairs वीडियो में। तो कई इंपॉर्टेंट टॉपिक है, टॉप टेन उन सब पर बात करेंगे, बिना देर के हुए शुरू करते हैं। और हाँ, आपको इन्फॉर्म कर दूं कि Sarkari job news का नया ऐप आ चुका है। जिन लोगों ने मेंबरशिप लिया हुआ है वो तुरंत नया ऐप डाउनलोड कर लें। पुराने ऐप पर अपडेट अब बंद हो चुका है। ओके, और जिन लोगों ने मेंबरशिप नहीं लिया है उनसे अपील है देखिएगा ज़रूर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। शुरू करते हैं और पहला क्वेश्चन, सबसे ज़्यादा चर्चित सवाल ये, राष्ट्रपति ने 2024 में Bharat Ratna अवार्ड से किसे सम्मानित करने की घोषणा की है? आंसर होगा Karpuri Thakur, बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री। तो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने ये ऐलान किया है। Karpuri Thakur जो है वो स्वतंत्रता सेनानी, शिक्षक, राजनीतिज्ञ रह चुके हैं और मरणोपरांत ये अवार्ड उनको दिया जा रहा है, ये घोषणा की गई है। राष्ट्रपति ने यह ऐलान किया है 23 जनवरी को। Karpuri Thakur दो बार बिहार में मुख्यमंत्री रह चुके हैं, एक बार डिप्टी सीएम भी रह चुके हैं और 24 जनवरी को, यानी आज जब आप ये वीडियो देख रहे हैं तो उनकी सौवीं जयंती है। उनका जन्म हुआ था Karpuri Thakur का 24 जनवरी 1924 को। कब? 24 जनवरी 1924 को। कहां पर? बिहार के समस्तीपुर जिले के पितौंझिया गांव में। अब उस गांव को कर्पूरी ग्राम के नाम से जाना जाता है। उनका निधन हो गया था 17 फरवरी 1988 को। कब से कब तक वो चीफ मिनिस्टर हैं? तो देखिए, 22 दिसंबर 1970 से 2 जून 1971 तक पहली बार। दूसरी बार चीफ मिनिस्टर बने 24 जून 1977 को और रहे चीफ मिनिस्टर 21 अप्रैल उन्नीस सौ उनासी तक। ओके, और उससे पहले, इन सबसे पहले सीएम रहने से पहले डिप्टी सीएम भी बने थे 5 मार्च उन्नीस सौ सड़सठ यानी 1967 में, और उनका कार्यकाल था डिप्टी, डिप्टी सीएम का 31 जनवरी 1968 तक। ठीक है, Karpuri Thakur, उनके फैसले दुनिया के लिए या देश के लिए बहुत ही मिसाल बने थे। आगे और भी बताऊंगा मैं कि Bharat Ratna होता क्या है और अब तक कितने लोगों को Bharat Ratna अवार्ड मिल चुके हैं उसके बारे में भी बताएंगे। पहले Karpuri Thakur के बारे में जान लेते हैं। Karpuri Thakur को बिहार के सामाजिक न्याय का मसीहा माना जाता है। देश में सबसे पहले उन्होंने पिछड़ा वर्ग को आरक्षण दिया था। 1977 में मुख्यमंत्री बनने के बाद मुंगेरी लाल कमीशन को लागू किया था उन्होंने, और उसके कारण पिछड़ों को बिहार में नौकरियों में, सरकारी नौकरियों में आरक्षण मिला था। देश के पहले मुख्यमंत्री हैं जिन्होंने अपने राज्य में मैट्रिक यानी टेंथ तक की पढ़ाई को मुफ्त कर दिया था सरकारी स्कूलों में। उससे पहले फीस लगता था। बिहार में उर्दू को दूसरी राजकीय भाषा का दर्जा देने का जो काम इन्होंने ही किया था Karpuri Thakur ने। 1967 में पहली बार उप मुख्यमंत्री जब वो बने थे तो अंग्रेजी की अनिवार्यता समाप्त कर दी थी। होता यह था कि स्कूलों में अंग्रेजी अनिवार्य था और उसकी वजह से बहुत सारे स्टूडेंट जो है ना ग्रामीण क्षेत्रों के, जहां अंग्रेजी की पढ़ाई ठीक से भी नहीं हो पा रही है, तो वो स्कूल ड्रॉप आउट बहुत ज़्यादा हो रहा था और भी कई सारे काम किए उन्होंने। गैर लाभकारी जो ज़मीन है उस पर मालगुजारी टैक्स को बंद कर दिया था। यहाँ तक कि आर्थिक रूप से कमज़ोर सवर्णों और महिलाओं के लिए भी आरक्षण का प्रावधान किया था। स्वतंत्रता का संघर्ष हो या, या, या जेपी का आंदोलन हो, Karpuri Thakur की भूमिका जो है वो हमेशा अग्रणी रही है। वो सामाजिक व्यवस्था परिवर्तन में आ, Karpuri Thakur के मतलब आदर्श थे कई, जैसे जेपी यानी जयप्रकाश नारायण, लोहिया, आचार्य नरेंद्र देव। 1970 में जब सरकार में वो मंत्री बने तो आठवीं तक की उन्होंने शिक्षा शुरुआत में मुफ्त की थी। ठीक है, उर्दू को सेकेंड राजकीय भाषा का दर्जा दिया था बिहार में। ओके, और आपको बताऊं कि सत्ता में उनका कार्यकाल भले ही लंबा समय नहीं रहा, लेकिन उन दिनों में जब तक वो सरकार में थे, यानी जब तक वो मुख्यमंत्री रहे, डिप्टी सीएम रहे, तो एक गरीब परिवार और अत्यंत पिछड़े जो जाति यानी नाई जाति से थे वो, उनके लिए बिहार की सत्ता के सर्वोच्च कुर्सी तक पहुंचना और उन्होंने जो काम किए वो मतलब सामान्य उपलब्धि नहीं है। और नतीजतन हम देख रहे हैं कि केंद्र सरकार ने और फिर राष्ट्रपति ने ये ऐलान किया कि इनको Bharat Ratna दिया जाए। ये हैं Karpuri Thakur. ठीक है, अब बात कर लेते हैं Bharat Ratna के बारे में। क्या है ये Bharat Ratna? तो भारतीय गणराज्य का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1954 में हुई थी। कैसे चयन होता है, किसी को Bharat Ratna दिया जाना है तो ये कैसे तय होता है? तो देखिए, राष्ट्रपति को विजेता के नाम का रिकमेंडेशन प्रधानमंत्री करते हैं, इसके लिए कोई चयन प्रक्रिया वगैरह नहीं होती है। प्रधानमंत्री रिकमेंड कर दें और उनको फिर राष्ट्रपति के द्वारा आ, ये अवार्ड दिया जाता है। सवाल हो कि पहला सम्मान किनको मिला था? तीन लोगों को पहली बार एक साथ मिला था सम्मान। कौन कौन है? सी राजगोपालाचारी, सी राजगोपालाचारी दूसरे व्यक्ति हैं सर्वपल्ली राधाकृष्णन और सी वी रमन। तो तीनों को एक साथ ये अवार्ड मिला था। अच्छा, अवार्ड में मिलता क्या है, क्या होता है? एक तो प्रशस्ति पत्र होता है जिसमें अवार्ड के बारे में लिखा होता है कि उनको राष्ट्रपति के द्वारा ये अवार्ड दिया जा रहा है, और एक पीपल के पत्ते के आकार का ये कॉपर का यानी ताम्र का पदक मिलता है। ये आगे का हिस्सा देख रहे हैं और इधर वाला ये पीछे का हिस्सा देख रहे हैं। तो ये पदक पर एक तरफ प्लेटिनियम का ये वाला जो हिस्सा देख रहे हैं यहाँ पर, तो वो चमकता हुआ सूर्य होता है जिसके नीचे चांदी से ये Bharat Ratna लिखा होता है। ठीक है, और उसके पीछे दूसरी तरफ अशोक स्तंभ और उसके नीचे लिखा होता है सत्यमेव जयते। और हाँ, Bharat Ratna प्राप्त जो विजेता हैं उनको प्रोटोकॉल में भी स्थान मिलता है अच्छा खासा। जैसे सबसे ऊपर तो प्रोटोकॉल में होते हैं राष्ट्रपति, फिर उपराष्ट्रपति, फिर प्रधानमंत्री, फिर उप प्रधानमंत्री, फिर मुख्य न्यायाधीश, फिर लोकसभा स्पीकर, कैबिनेट मंत्री वगैरह होते हैं। तो और तो उसी के बाद यानी लोकसभा स्पीकर के बाद का जो प्रोटोकॉल होता है तो वो Bharat Ratna विजेताओं को मिलता है ये। ओके, तो Bharat Ratna विजेताओं को एक तरह से कैबिनेट मंत्री के बराबर का वीआईपी दर्जा मिलता है। मंत्री पद नहीं मिलता है, मतलब उसके बराबर का प्रोटोकॉल मिलता है। दूसरी बात यह है कि Bharat Ratna पाने वालों को आयकर न भरने की छूट दी जाती है, चाहे तो ना भर सकते हैं, चाहे तो मतलब भर लें। साथ ही वो संसद की बैठकों और सत्र में भाग ले सकते हैं, वोटिंग नहीं दे सकते लेकिन भाग ले सकते हैं वहाँ पर। स्वतंत्रता दिवस और गणतंत्र दिवस के कार्यक्रमों में विशिष्ट अतिथि के तौर पर भी वो भाग ले सकते हैं। उनको हवाई जहाज यानी फ्लाइट, ट्रेन और बस में निःशुल्क यात्रा की छूट मिलती है। और अगर किसी राज्य में वो घूमने जाते हैं तो उनको राज्य अतिथि यानी स्टेट गेस्ट का दर्जा मिलता है, बहुत सारी सुविधाएं मिल जाती हैं। और यहाँ मैं आपको बताऊं कि कोई ये नहीं लिख सकता है कि Bharat Ratna फलाना फलाना, ठीक है, जैसे सचिन तेंदुलकर को मिला हुआ है तो वो ये नहीं लिख सकते हैं Bharat Ratna सचिन तेंदुलकर अपने नाम के आगे। संविधान के अनुच्छेद 18(1 के अनुसार पुरस्कार प्राप्त जो लोग हैं वो अपने नाम के उपसर्ग या प्रत्यय के रूप में ये नहीं यूज़ कर सकते, लेकिन वो अपने biodata, visiting card, letter head, इस सब में राष्ट्रपति द्वारा सम्मानित Bharat Ratna या Bharat Ratna पुरस्कार प्राप्त अपने नाम के नीचे वो लिख सकते हैं, ठीक है। और एक और बात यह है कि Bharat Ratna जिनको मिलता है उन्हें सरकार वारंट ऑफ प्रेसिडेंट की जगह देती है। आ, मतलब यह हुआ कि सरकारी कार्यक्रमों में उनको वरीयता मिलती है। और क्या बात है, तो राज्य सरकारें Bharat Ratna प्राप्त जो विजेता हैं उनको अपनी तरफ से भी बहुत सारी सहूलियत प्रदान करती हैं, ठीक है। तो ये आपने जाना Bharat Ratna के बारे में जो इम्पोर्टेंट एक है। हालांकि इनको यानी Karpuri Thakur को जो अभी ऐलान किया गया मरणोपरांत ये ऐलान किया गया। तो Bharat Ratna विजेताओं की पूरी लिस्ट मैं आपको दिखा देना चाहता हूं। यहाँ पर ये रही लिस्ट, ठीक है, ये तेरह तक की है, फिर ये पच्चीस तक है। टोटल अब 49 संख्या हो गई है। कितनी हो गई है? अब 49 संख्या हो गई है। हालांकि Karpuri Thakur का ऐलान हुआ है, जल्द ही उनको दे दिया जाएगा। तो ये पूरी लिस्ट है, आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले लें या फिर आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में PDF है, वहाँ मिल जाएगा, आप आराम से उसको देख लेना, ठीक है। एक तो 25 लोगों की लिस्ट ये रही और बाकी लोगों की लिस्ट यहाँ पर ये रही। टोटल 49 लोग हैं, इनको ये अवार्ड दी जाने की मतलब 48 को तो अवार्ड दिया जा चुका है, इनको ऐलान किया गया है 49 को, ठीक। यहाँ कुछ पॉइंट आपको बता देना चाहता हूँ एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। या तो आप एक बार पढ़ लेना किनको किनको कब मिला है, और हाल फिलहाल जिनको मिला ना वो तो ध्यान में रखना है। जैसे पिछली बार 2019 में प्रणब मुखर्जी, डॉक्टर भूपेंद्र कुमार हजारिका और नानाजी देशमुख, इन तीनों को एक साथ मिला था, ठीक है, 2019 में। उससे पहले पंडित मदन मोहन मालवीय को मालवीय को 2015 में और अटल बिहारी वाजपेयी को 2015 में मिल चुका है। तो अगर खिलाड़ियों की बात करेंगे तो सिर्फ सचिन तेंदुलकर ही हैं जिनको ये अवार्ड मिला हुआ है, खिलाड़ियों की लिस्ट की बात करेंगे तो, ठीक है। अगर सवालों के विदेशी मूल के कितने लोगों को ये सम्मान दिया जा चुका है, तो ऐसे तीन लोग हैं विदेशी मूल के। एक तो है मदर टेरेसा, दूसरे खान अब्दुल गफ्फार खान और नेल्सन मंडेला, उनको भी मिल चुका है Bharat Ratna, ठीक है। और मरणोपरांत कितने लोगों को, तो Karpuri Thakur को लेकर 12 लोगों को मरणोपरांत भी दिए जाने की घोषणा हो चुकी है। अच्छा, यहाँ एक और पॉइंट बताऊं आपको, सुभाष चंद्र बोस, नेताजी सुभाष चंद्र बोस, उनको भी मरणोपरांत Bharat Ratna देने का ऐलान हुआ था, लेकिन परिजनों ने विरोध किया और कहा कि जब उनकी मृत्यु स्पष्ट नहीं है तो मरणोपरांत पुरस्कार क्यों दिया जाए। इसके बाद फिर सरकार ने यह फैसला वापस ले लिया था। तो ये पूरा पूरा जो इम्पोर्टेंट है Bharat Ratna के बारे में, मुझे लगता है कि पूरी बात आप समझ चुके होंगे। अब आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। उससे पहले आपको इन्फॉर्म कर दूं कि Current affairs की तैयारी करते हैं आप, तो यहाँ एक मेंबरशिप प्लान है बहुत शानदार आपके लिए, और उसके ज़रिए चाहे I S P S C S का एग्जामिनेशन दे रहे हो, रेलवे का दे रहे हो, एस SSC के तमाम एग्जामिनेशन दे रहे हो, चाहे पुलिस के, टीचर के या स्टेट SSC के, तो उन सब में बहुत ही काम आने वाला है ये मेंबरशिप प्लान। और इसके ज़रिए आपको पिछले सालों के दो साल के तो कंटेंट मिलते हैं Current affairs के, और अगले एक साल तक आपको यानी तीन सौ पैंसठ दिनों तक Current affairs का PDF मिलता है, टेस्ट मिलता है और तमाम संबंधित एग्जामिनेशन के टेस्ट सीरीज भी डिटेल में होते हैं। ओके, टेस्ट सीरीज सभी सब्जेक्ट के होते हैं। PDF आपको Current affairs का मिलता है वीकली, मंथली, क्वार्टरली, ईयरली, और टेस्ट भी होते हैं Current affairs के डेली, वीकली, मंथली, ठीक है। पिछले भी आपको मिल जाएंगे, पिछले हालांकि 2023 के मंथली अवेलेबल है। और वीडियो भी मिलेगा, वीडियो डेली, वीकली और मंथली वीडियो, ठीक है। और स्पेशल क्लासेस भी होते हैं जिन लोगों ने I S P C S से संबंधित जो कोर्स लिया हुआ है उनके लिए स्पेशल नेशनल इंटरनेशनल टॉपिक पे भी क्लासेस होती हैं। तो देखिएगा ज़रूर, अभी छूट चल रही है कुछ दिनों के लिए स्वतंत्रता दिवस को लेकर करीब 50% के आसपास। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पूरा डिटेल है और ऐप का लिंक भी है, ऐप डाउनलोड करके वहाँ आप मेंबरशिप ले सकते हैं, आपके एग्जामिनेशन में बहुत काम आएगा।
चलिए अब आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। पराक्रम दिवस कब मनाया जाता है? आंसर होगा इसका 23 जनवरी को। कब? 23 जनवरी को मनाया जाता है। क्यों 23 जनवरी को मनाया जाता है? क्योंकि इसी दिन नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती होती है। ओके, तो इसी वजह से ये मनाया जाता है और इसकी घोषणा जो है ना केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय ने वर्ष 2021 में की थी। नेताजी सुभाष चंद्र बोस, ये आप देख रहे हैं, आ, उन्होंने आज़ाद हिंद फौज की का गठन किया था अंग्रेजों से लड़ाई लड़ने के लिए। नेताजी सुभाष चंद्र बोस, उनका जन्म हुआ था कब? 23 जनवरी 1897 में। कहाँ पर हुआ था? आ, उस वक्त बंगाल डिवीजन था, ये ओडिशा था, ओडिशा जो अब है ना उस वक्त बंगाल था, तो उसी के कटक में हुआ था 1897 में। ओके, आ, आपको बताऊं कि 1920 में उन्होंने इंग्लैंड में सिविल सर्विस परीक्षा पास की थी। वो कलेक्टर बन सकते थे यहाँ पर, लेकिन भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष में हिस्सा लेने के लिए उन्होंने अपनी नौकरी, जो उसमें बहुत ही प्रतिष्ठित नौकरी मानी जाती थी, उसको छोड़ दी थी उन्होंने। 1983 में नेताजी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष निर्वाचित हुए थे। अंग्रेजों से भारत को आज़ाद कराने के लिए फिर उन्होंने दूसरा रास्ता अपनाया। ठीक है, दूसरा रास्ता मतलब कि उन्होंने आज़ाद हिंद फौज की गठन किया। उन्होंने 21 अक्टूबर 1943 को आज़ाद हिंद सरकार की स्थापना की थी और उसी दौरान आज़ाद हिंद फौज का गठन कर दिया था। वो अपनी फौज के साथ 4 जुलाई 1944 को बर्मा, जो कि अब म्यांमार है, वहाँ पहुँचे थे और उन्होंने नारा दिया था बहुत ही मशहूर, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। ठीक है, फिर उनका आ, वो उनका निधन की तो नहीं कहा जा रहा है, लेकिन आ, मतलब लापता हो गए। हुआ ये था कि 18 अगस्त 1945 को ताइपे यानी ताइवान से विमान उड़ा था। उसके बाद फिर एक विमान जो है दुर्घटनाग्रस्त हो गया। घटना के बाद 3 जांच आयोग बने थे, कमीशन बना था, जिसमें से 2 आयोग ने ये दावा किया था कि दुर्घटना के बाद यानी प्लेन क्रैश होने के बाद नेताजी की निधन हो गया था, मृत्यु हो गई थी। जबकि एक और जो आयोग बना था, न्यायमूर्ति एम के मुखर्जी आयोग, उनकी अध्यक्षता में, तो उसने ये कहा था कि दावा किया था कि घटना के बाद नेताजी जीवित थे। ठीक है, अब बाद में बहुत सारी बातें आती रही कि नेताजी जो है वो गुमनामी बाबा के तौर पर आ, वो थे। यहाँ तक कि ये भी दावा किया गया कि महात्मा गांधी के निधन के बाद भी जो जुलूस चल रहा था आ, राजघाट के लिए, तो उसमें भी वो मौजूद थे। ये सब बातें हैं, लेकिन कंफर्म नहीं है कि आखिरकार कि सुभाष चंद्र बोस जो है वो उनका निधन कब हुआ था या वो जीवित भी हैं। ठीक है, और इसी वजह से आ, पिछली बार, पिछले कुछ साल पहले इनको जब केंद्र सरकार के द्वारा मरणोपरांत Bharat Ratna अवार्ड देने जाने की घोषणा हुई थी, तब इनके परिवारजनों ने कहा था कि अभी तो उनकी मौत का यानी मृत्यु का डिसाइड तो हुआ ही नहीं है, कुछ पता ही नहीं है कि उनके निधन हुआ है कि नहीं हुआ है, तो इस वजह से इनको Bharat Ratna जो है वो फैसला वापस लिया गया था। ठीक है, तो ये जो फोटोग्राफ देख रहे हैं आप ना, ये रानी लक्ष्मीबाई ब्रिगेड उन्होंने बनाई थी और उसमें उस समय आप सोच लीजिए, उस समय उन्होंने अपनी आज़ाद हिंद फौज में महिलाओं को भी शामिल किया था और ये सब महिला सैनिक हैं और परेड के समय वो निरीक्षण कर रहे हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं, महत्वपूर्ण क्वेश्चन। सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2024 के लिए किसे चुना गया, कौन है? आंसर बताते हैं, उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, पसंद आ रहा हो लाइक बटन दबाइए और शेयर करिए तमाम दोस्तों को, और जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है अब तक वो ज़रूर कर लें, बेल आइकन दबाएंगे तो नोटिफिकेशन आपको वक्त पे मिल सकेगा। तो इस क्वेश्चन का क्या आंसर होगा, क्या क्वेश्चन है? सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2024 उसके विजेता। आंसर होगा 60 पैराशूट फील्ड हॉस्पिटल उत्तर प्रदेश। गृह मंत्रालय ने इस अवार्ड की घोषणा की है। ठीक है, गृह मंत्रालय ने ये न्यूज़ भी आप देख रहे हैं। और ये नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 127वीं जयंती के अवसर पर यह घोषणा की गई है। ये पुरस्कार केंद्र सरकार के द्वारा आपदा प्रबंधन यानी डिजास्टर मैनेजमेंट उसके क्षेत्र में बेहतरीन काम के लिए दिया जाता है। अब ये 60 पैराशूट फील्ड है क्या? देखिए, इसकी स्थापना हुई थी 1942 में और ये इस देश में एकमात्र हवाई चिकित्सा प्रतिष्ठान है। इसने 2023 में यानी पिछले साल तुर्की और सीरिया में जो भूकंप आया था 7.8 रिक्टर स्केल का बहुत भयानक भूकंप, 10,000 से ज़्यादा लोग मारे गए थे। तो उस दौरान, भूकंप के दौरान ऑपरेशन दोस्त जो भारत सरकार का अभियान था उसमें मेडिकल असिस्टेंस प्रदान किया था। ठीक है, एकमात्र हवाई प्रतिष्ठान का मतलब क्या हुआ? देखिए, ये 60 पैराशूट फील्ड अस्पताल है। ये हॉस्पिटल कहीं भी अगर कोई आपदा आती है या कहीं ज़रूरत पड़ती है तो वहाँ तुरंत ही अपना अस्थायी हॉस्पिटल खोल सकता है। इसमें ये सारी सुविधाएं जो एक अस्पताल में होती हैं वो सारी सुविधाएं इनके पास होती हैं और तुरंत फ्लाइट से जाते हैं, हवाई जहाज़ से जाते हैं स्पेशल, और वहाँ पर अपना हॉस्पिटल ओपन कर देते हैं। पूरी टीम होती है, डॉक्टर से लेकर नर्स से लेकर वार्ड बॉय से लेकर सब कुछ होता है। तो ये सशस्त्र बलों का एकमात्र हवाई चिकित्सा प्रतिष्ठान है और वैश्विक संकट में कई जगह पर इन्होंने, इन लोगों ने काफ़ी काम किया हुआ है। ठीक है, तो अब अवार्ड की घोषणा करते हुए होम मिनिस्ट्री ने ये कहा है, होम मिनिस्ट्री का मतलब हुआ केंद्र सरकार, ठीक है, तो उसने कहा है कि अस्पताल के जो प्राथमिक मिशन में शांति, युद्ध दोनों के समय राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो भी प्राकृतिक आपदा आए हैं उस दौरान मानव सहायता का बखूबी काम किया।
तो विदेश के बारे में तो मैंने आपको बताया कि तुर्की में वहाँ राहत अभियान जो ऑपरेशन दोस्त था उसमें काम किया था, बहुत शानदार। आ, उससे पहले भारत में उत्तराखंड में जो बाढ़ आई थी 2013 में, उस दौरान काम किया था। आ, नेपाल में जो 2015 में भूकंप आया था, ऑपरेशन मैत्री था, उस दौरान इन लोगों ने काफ़ी काम किया था। यहाँ तक कि इंडोनेशिया में जो सुनामी आई थी उस दौरान भी मेडिकल असिस्टेंट वहाँ एड सहायता देने का काम किया था। ठीक है, तो ये महत्वपूर्ण है, 60 parachute field hospital Uttar Pradesh. Okay, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। किस डिजिटल वॉलेट और पेमेंट प्लेटफॉर्म ने दुनिया भर में यूपीआई का विस्तार करने के लिए एनपीसीआई इंटरनेशनल के साथ एमओयू साइन किया? आंसर का इसका गूगल पे। क्या है? गूगल पे। तो गूगल इंडिया डिजिटल सर्विसेज और national payments corporation of India की जो पूर्ण स्वामित्व वाली जो इंटरनेशनल कंपनी है N I P L, N I P L, ठीक है, तो उसके साथ ये आ, काम को यानी यूपीआई पेमेंट को दुनिया भर में विस्तार करने के लिए एक एमओयू साइन किया गया है। होगा ये कि भारत के बाहर जो यात्री जा रहे हैं तो वो यूपीआई के ज़रिए, गूगल पे के ज़रिए किसी भी देश में वहाँ आसानी से लेन देन कर सकेंगे। हालांकि इसमें टाइम लगेगा। तो गूगल पे ने अभी एन पी सी I L से एन पी सी आई से कॉन्टैक्ट तो कर लिया है, सिग्नेचर कर लिया है, लेकिन अभी उस पर और भी काम होगा, तो फ़ायदा ये होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की सबसे ऊंची मूर्ति कितने फीट की है? जमीन से 206 फीट ऊंची। तो उसका अनावरण आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा में किया गया। तो इस मूर्ति का नाम क्या रखा गया है? क्या नाम रखा गया? आंसर का इसका स्टैच्यू ऑफ सोशल जस्टिस। क्या है? Statue of social justice. तो जब भी बात हो इन्हीं इसी की बात होगी, ठीक है। और ये न्यूज़ देख रहे हैं आप, ठीक है, स्टैच्यू ऑफ सोशल जस्टिस। तो आंध्र प्रदेश के जो चीफ मिनिस्टर हैं जगन मोहन रेड्डी, तो उन्होंने इसका उद्घाटन किया है। कब इनॉग्रेशन किया इस प्रतिमा का? तो 19 जनवरी 2024 को, ठीक है, 19 जनवरी को। कहाँ पर? विजयवाड़ा, ये आंध्र प्रदेश में है, ठीक है। और कितनी ऊंचाई है? जमीन से 206 फीट ऊंचा है। यहाँ से हम कहेंगे ये 206 फीट ऊंचा है और इसमें 125 फीट की मूर्ति है। ये जो मूर्ति है वो 125 फीट की मूर्ति है। ओके, तो ये सब डेटा आप देख रहे हैं। मूर्ति जो है ना वो 18.81 एकड़ का एक परिसर है, पार्क है, वहीं पर इसको स्थापित किया गया है, ठीक। और दुनिया के जो टॉप 50 सबसे ऊंची मूर्तियां हैं उनमें ये शामिल हो गई है। ओके, अच्छा, हाल में कुछ जगहों पर भी डॉक्टर अंबेडकर की मूर्ति स्थापित हुई थी, जैसे राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 26 नवंबर को सुप्रीम कोर्ट परिसर में डॉक्टर बी आर अंबेडकर की प्रतिमा का उद्घाटन किया था।
अक्टूबर 2023 में पिछले साल अमेरिका में स्टैचू ऑफ इक्वालिटी नाम से अंबेडकर की प्रतिमा वहाँ स्थापित की गई थी और भारत के बाहर डॉक्टर अंबेडकर की सबसे ऊंची वो प्रतिमा है। अच्छा, तेलंगाना के तत्कालीन जो मुख्यमंत्री थे उस वक्त के चंद्रशेखर राव, के चंद्रशेखर राव, तो उन्होंने बी आर अंबेडकर की 125 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण भी किया था उस दौरान तेलंगाना में। अगला क्वेश्चन लेते हैं, ग्लोबल फायर पावर यानी जीएफपी की सैन्य ताकत रैंकिंग 2024 के अनुसार किस देश के मिलिट्री फोर्स सबसे पावरफुल है? आंसर का यूएसए, अमेरिका। अमेरिका का सबसे पावरफुल है और ये मिलिट्री पावर की रैंकिंग करने वाली संस्था है ग्लोबल फायर पावर। तो उसने अभी जनवरी में ये लिस्ट जारी की है। अमेरिका को नंबर वन प्रदान किया है, दूसरे नंबर रूस है, तीसरे पर चीन है। ठीक है, और इसमें साठ अलग अलग बिंदुओं पर ये लिस्ट बनाई गई है 145 देशों की। अब अगला क्वेश्चन लेते हैं और भारत की बात करते हैं। क्वेश्चन होगा ग्लोबल फायर पावर की सैन्य ताकत रैंकिंग 2024 के अनुसार भारत का स्थान क्या है? आंसर होगा इसका फोर्थ, भारत का चौथा स्थान है। भारत लगातार चौथे स्थान पर बना हुआ है। हालांकि ब्रिटेन जो है ना वो 2023 में पांचवें स्थान पर था, जो कि अब 2024 में छठे पर आ गया है। और अगर पड़ोसी की बात करेंगे पाकिस्तान की, तो वो 2023 में तो सातवें पर था और अभी 2024 में नौवें स्थान पर आ गया। टॉप फोर ये देश देख रहे हैं अमेरिका, और उनका स्कोर कितना है वो ये देख रहे हैं। तो अमेरिका नंबर वन है, सेकंड पर रूस, थर्ड पे चीन और फोर्थ पे भारत है। और फिफ्थ पे देखेंगे, पांचवें पर दक्षिण कोरिया, सिक्स्थ पे यूनाइटेड किंगडम है, सेवन्थ पे जापान है, एट्थ पर तुर्की है, नाइन्थ पे पाकिस्तान और टेंथ पर है इटली। ठीक है, और सबसे कम ताकतवर देशों में अगर बात करेंगे तो सबसे नंबर वन है, सबसे कम ताकत में वो भूटान है, उसका मालदोवा है, फिर सूरीनाम, सोमालिया, बेनिन, लाइबेरिया, ये उल्टा नीचे से चल रहे हैं। ठीक है, सबसे कम ताकत वाले में। ओके, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं पड़ोसी देश के। चीन जनसंख्या में, चीन की जनसंख्या में लगातार दूसरे वर्ष 2023 में गिरावट हुई, तो टोटल आबादी बताएं। ठीक है, चीन की होगा यहाँ, चीन की जनसंख्या। आंसर का 1.4 अरब, 1.4 बिलियन। ठीक है, और ये न्यूज़ देख रहे हैं कि लगातार दूसरे साल चीन के जो पॉपुलेशन है वो डाउन हुआ है। तो अभी 17 जनवरी को 2024 को चीन की सरकार ने एनुअल डेटा जारी किया है और चीन की सरकार ने ये कहा है कि उसकी जो टोटल पॉपुलेशन है वो 1.4 बिलियन है, यानी 1.4 अरब है। तो कुछ डेटा देख लेते हैं। जनसंख्या 1.4 बिलियन है और पिछले साल 2023 में वहाँ पर 11.1 मिलियन लोगों की मौत हुई थी। नेचुरल है।
और लेकिन जन्म कम कम हुआ, 9 मिलियन लोगों का जन्म हुआ। तो मतलब क्या हुआ कि 20 लाख की गिरावट हुई है वहाँ पर उसकी आबादी में, क्योंकि होना ये चाहिए था कि जितनी डेथ हो रही है उतनी जन्म होना चाहिए था, या डेथ से ज़्यादा जन्म होता है आमतौर पे देखा जाता है। और 2022 में भी गिरावट थी और 2050 तक ये अनुमान है कि चीन की जनसंख्या में 109 मिलियन की कमी होगी, यानी एक अरब से ज़्यादा की कमी हो जाएगी उसकी आबादी में। तो चूंकि चीन की जनसंख्या कम हो रही है तो ऐसे में भारत जो है ना वो सबसे ज़्यादा आबादी वाला देश जो है बना हुआ है। पिछले साल ही हो गया था और इस साल भी अब नंबर वन है दुनिया में सबसे ज़्यादा आबादी वाले देशों में। भारत सरकार ने अप्रैल 2023 में यानी पिछले साल देश की आबादी जो है वो 142 करोड़ और 46 लाख बताई थी। आ, उस वक्त भी भारत जो है ना आबादी के मामले में नंबर वन था अंतर्राष्ट्रीय तौर पर। तो चाइना में जो आबादी गिर रही है तो उसकी वजह से वहाँ नुकसान भी है। नुकसान क्यों है? पहले तो आबादी गिरी क्यों? देखिए, दुनिया में सबसे ज़्यादा आबादी थी, फिर वहाँ की सरकार ने यह तय किया कि आबादी को कंट्रोल किया जाए और फिर वन चाइल्ड पॉलिसी वो लेकर आई थी, वन चाइल्ड पॉलिसी। और इसकी वजह से क्या हुआ, ये पॉलिसी 1980 में लाई गई थी, वन चाइल्ड पॉलिसी। मतलब कि हुआ कि एक कपल है, पति पत्नी है, तो उनके उनका एक एक ही बेटा होगा, अगर दूसरा हो गया तो फिर बड़ी कार्रवाई होती थी। अच्छा, इसका नुकसान क्या है? इसका नुकसान आर्थिक तौर पर बहुत ज़्यादा होता है। जनसंख्या कम होने का मतलब है कि आने वाले वक्त में वहाँ युवाओं की संख्या कम होगी और जो अभी युवा जो काम कर रहे हैं वो बुजुर्ग हो जाएंगे कुछ साल बाद, 20 साल बाद, तो वहाँ बुजुर्गों की संख्या बढ़ जाएगी। जैसे जापान में हम लोग देख रहे हैं, वहाँ युवाओं की जो संख्या है वो उसके अनुपात में बुजुर्गों की संख्या वो ज़्यादा है। तो इससे क्या होगा, वहाँ जो बुजुर्ग हैं फिर उनको आ, उनकी सहायता भी करनी है, तो वो एक लायबिलिटी हो जाएंगे इस उस देश के लिए, क्योंकि जब उनके लालन पालन के लिए लोग नहीं हैं तो उनका लालन पालन जो है वो सरकार को करना पड़ेगा। दूसरी बात यह है कि चाइना जो है ना वो दुनिया की फैक्ट्री मानी जाती है, मतलब दुनिया भर में सबसे ज़्यादा जो निर्यात है, जो भी गुड्स का यानी जो सामान का, वो यहीं से निर्यात होकर जाता है दुनिया में। भारत में भी बहुत सारा सामान आता है। तो ऐसे में यहाँ जो युवाओं की कमी होगी तो कामगार की कमी होगी, तो उद्योगों में आने वाले वक्त में काम करने वाले लोगों की कमी होगी और इसका असर चाइना की अर्थव्यवस्था पर होगा। तो हालांकि इस चीज़ को कुछ साल पहले भांप लिया था चीन के लोगों, चीन की जो सरकार है उसने, और फिर वन चाइल्ड पॉलिसी को बदल के टू चाइल्ड पॉलिसी कर दिया था, मतलब आप एक से ज़्यादा बच्चे दो पैदा कर सकते हो। उसके बाद तो अब ये भी कर दिया गया है कि टू चाइल्ड पॉलिसी भी ख़त्म, अब चाहो तो तीन बच्चे भी पैदा कर सकते हैं, वहाँ पर ये कर दी गई है। चीन की बात कर रहे थे, वहाँ के राष्ट्रपति कौन है? शी जिनपिंग, और राजधानी है बीजिंग।
ठीक है, पूरी बात समझ गए। और ये UPSC हो या तमाम जो PCS एग्जामिनेशन है राज्यों के, या बिहार हो, यूपी हो, एमपी हो, उन सब में ये सब चीज़ें बहुत ही ज़रूरी है जो डिटेल मैंने बताया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? आंसर होगा इसका 24 जनवरी को। कब? 24 जनवरी को। और इस बार के थीम क्या है? शुभकामना और संदेश, विशेष एंड मैसेजेस। ठीक है, भारत सरकार ने ये घोषणा की हुई है और इसकी शुरुआत हुई थी 2008 में। महिला और बाल विकास मंत्रालय ने ये शुरुआत की थी कि लड़कियों को सपोर्ट करना और उनको समाज में अवसर प्रदान करने के लिए ये दिवस की घोषणा की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? आंसर होगा 25 जनवरी को। ठीक है, 25 जनवरी को। और इस दिवस की जो शुरुआत हुई थी वो 2011 से मनाने की शुरुआत हुई थी। आ, भारत निर्वाचन आयोग यानी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, उसका गठन कब हुआ था? 25 जनवरी 1950 को। तो इसलिए ये जो दिन है ना 25 जनवरी, इस दिन ये राष्ट्रीय मतदाता दिवस के तौर पर मनाया जाता है। ठीक है, तो अभी इस वक्त चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन है इस देश के, भारत निर्वाचन आयोग के? तो है राजीव कुमार। और दो और होते हैं, वो चुनाव आयुक्त होते हैं यानी इलेक्शन कमिश्नर होते हैं। चीफ तो हो गए राजीव कुमार, दो और कौन है जो इलेक्शन कमिश्नर है? एक है अनूप चंद पांडे और दूसरे हैं अरुण गोयल। ओके, तो ये था इंपॉर्टेंट Current Affairs. कल फिर मिलेंगे ताज़ा तरीन कंटेंट के साथ। ओके, और देखिएगा जरूर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में PDF अवेलेबल है और ऐप डाउनलोड कीजिए, वहाँ देखिए।